पताई नहीं चलता ही भगवान क्या इसका कोई हल नहीं क्यूं ऐसे बढ़ बढ़ा रही हो भगवान को बुलाओगी तो क्या वो सिलेंडर लाकर देंगे ऐसे मुझे क्यों गूर रही हो इस तरह गैस खतमोना और हाथसों के लिए भगवान को नहीं बुलाना चाहिए हमें ही सावधानी बरतनी चाहिए आज का पेपर पढ़ाना इतने कामों के बीच इन सब को चेक करके याद रखपाना मुम्किन नहीं है हाँ मुम्किन नहीं है आज की भाग दोड़ बरी जिन्दगी में इन्हें याद रखना ना मुम्किन है लेकिन हमारी समस्या का एक समाधान है समाधान ओरियंस द्वारा पेश किया गया गैस सेफटी डिवाइस यानि की हमारे जीवन का सुरक्षा कवच ये किस तरह हमारी हाथसों से रख्षा करके हमें बचाएगा ये हुई न बात इसका नाम है गैस सेफटी डिवाइस हमारे जीवन का सुरक्षा कवच आग से होने वाले हाथसों को रोक कर हमारी रख्षा करता है इस गैस सेफटी डिवाइस को अपने नॉर्मल रेग्यूलेटर की तरह ही फिक्स कर सकते है इसके बाद रेग्यूलेटर को इसके उपर फिक्स करना होगा अब मीटर जीरो पर है इसके बाद दोनों नॉप्स को आउन करें अन करने के बाद इस मीटर को दो बार प्रेस करेंगे तो automatically gas टो तक पहुँचेगा प्रेस करने के बाद मीटर को हम देखेंगे तो इस वक्त सिलेंडर में कितनी मात्रा में gas है ये हम जान पाएंगे Normally, सिलेंडर से 640 pounds pressure की मात्रा में gas बाहर आता है उससे हमें नॉर्मल रेगुलेटर की द्वारा 320 पॉंट्स की मात्रा में स्टो तक गैस पहुँचाता है लेकिन अपने गैस सेफटी डिवाइस को फिक्स करने के बार ध्यान देंगे तो आपको 160 पॉंट्स कम करके गैस को बाहर पहुँचाता है ध्यान दीजिए इसके द्वारा आपको 30 दिनों तक आने वाली गैस अब 40 दिनों तक तो जरूरी आएगी हम नॉर्मली स्टो को जला कर उस पर दूद या दूसरी चीज रख कर बाहर जले जाते हैं तो हो सकता है दूद उबल कर स्टो आफ हो जाए इस तरह ओफ होने के बाद अगर हम नॉर्मल रेगुलेटर यूज कर रहे हूं तो उससे गैस पुरा बाहर निकलेगा और वो बाहर निकल कर अगर आप ध्यान दे तो हवा से भारी होने के कारण फर्श पर पूरी तरह से फैल जाएगा आप घर के अंदर आकर स्विच आउन करे या दोबारा माचिस की तीली जलाएंगे तो आग से होने वाले खत्रों के चांसस और अधिक हो जाते हैं लेकिन हमारे गैस सेफटी डिवाइस के इस्तिमाल से आप गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि इस तरह के आग के हाथ से बिल्कुल भी नहीं होंगे अब आप देखें मैंने माचिस की तीली जला दी और चार ओर इसे मैं ले जा रहे हूँ लेकिन कोई भी आग का हाथ सब बिल्कुल नहीं होगा लेकिन बर्नर के पास जब ले जाओंगी तब ही बर्नर जलता है आपने देखा ना यही है हमारे गैस सेफटी डिवाइस की स्पेशालिटी इस प्रकार बर्नर पर बर्तन को रखने के बाद हमें बच्चों का ख्याल रखना पड़ता है यह दूसरे काम करने होते हैं ऐसे समय में अगर आपके स्टोकी ट्यूब में छेद हो जाए या फिर वो कट हो जाए तो आटोमाटिकली थोड़ी ही देर में गैस पूरा फैल कर बहुत बड़े आपके हाथ से होने के चांस सौर अधिक हो जाएंगे लेकिन अपने गैस सिफ्टी डिवाइस के होते आप गौर करेंगे तो हाथ से की कोई बात ही नहीं है आप खुदी देख लीजे आपने देखा ना बस इतना ही तो आटोमाटिकली 5-10 मिनिट्स में हमारा ये डिवाइस पूरी तरह कट ओफ कर देता है आप देख रहे हैं कि हमारा बनर जल रहा है और घर के बच्चे खेल खेल में अगर इस चूप को खीज दे या फिर अचानक इस प्रकार भूल चूप से ये कट भी हो गया तो आप देखेंगे कि आटोमेटिकली हमारा ये स्टोव अपने आप आफ हो जाता है देखा ना अभी आपके सामने ही आपका स्टोव अफ हो गया है उसी प्रकार अगर आप मीटर की सुई पर गौर करेंगे तो आप देख पाएंगे जीरो एंड पॉइंट आ गया अब इस वक्त अगर आप देखेंगे नॉमली जब ये ट्यूब कट हो गया हो तो अचानक ट्यूब के कट होने के तुरंद बाद गैस लीक हो जाती है ऐसे वक्त में अगर हम स्टोव अउन करेंगे तो बहुत बड़ा आग का हाथसा हो गई आपने सोचा होगा लेकिन आप खुदी देख लीजे आप ही के आँखों के सामने यहां आग को दिखाती हूँ कुछ भी नहीं हुआ कारण है आप खुद जानते हैं गैस सेफटी डिवाइस कारण की बिना अगर गैस लीक हो जाए तो यह डिवाइस कितनी जल्दी कट ओफ करता है यह बात में खुद आपको दिखाने वाली हूँ आपने देखाना कितना अद्बुत है इतने कम समय में इसने कट ओफ कर दिया इसके बावजूद भी अगर कोई हादसा हो जाए तो आपके लिए है दो करोड का लाइफ इंशूरेंस पूरे तीन साल की गैरेंटी और तीस साल का लाइफ टाइम इससे बहतेर रक्षा कवच और कहाँ? ओरियंस का GST रसोई घर का रक्षा कवच